Delhi के Sagarpur के इस घर में मौत का वो खेल खेला गया जिसने एक परिवार को तबाह कर दिया। Sagarpur के इस घर में मौत का ये खेल खेला है परिवार के ही मुखिया जसविंदर ने। बंद पड़े इस मकान में एक दिन पहले तक एक परिवार रहता था, लेकिन अब इस मकान पर ताला लग चुका है। बंद हो चुके इस मकान में मौत का जो खेल खेला गया उसने दो जिंदगियों का अंत कर दिया। इसमें से एक उसकी अपनी बेटी शालिनी थी और दूसरी थी पत्नी सरिता। इन दोनों के कत्ल का आरोप लगा है एक पिता पर जिसका नाम जसविंदर है।
क्या पता लगा किस कारण, क्या गृह कलेश रहता था कुछ?
गृह क्लेश इनका भाई के साथ प्रॉपर्टी का क्लेश था आपस में, वो प्रॉपर्टी के चक्करों में इन्होंने अपनी औरत और लड़की मार दी।
इस हत्या की वजह जो बताई जा रही है वो वजह हैरान करने वाली है। इनके बीच आज पहली बार झगड़ा नहीं हुआ था। पति पत्नी के बीच लड़ाई इससे पहले भी होती थी। हत्या का आरोपी जसविंदर इससे पहले भी अपनी पत्नी सरिता के साथ मारपीट करता था। मारपीट की वजह थी वो संपत्ति जिस पर जसविंदर अपना हक चाहता था और दूसरी वजह थी तलाक। जसविंदर सरिता से तलाक लेना चाहता था, लेकिन सरिता उसे तलाक देने से हर बार इनकार करती रहती थी, जिस वजह से जसविंदर उसकी सरेआम पिटाई करता था। इस पड़ोस में रहने वालों ने भी कई बार देखा था। इनकी हत्या करने के लिए जसविंदर ने ऐसा दिन चुना जब उसकी बेटी और पत्नी दोनों घर पर रहे। सुबह पड़ोसियों को जसविंदर की करतूत की जानकारी उसी की भतीजी शालू ने दी। पत्नी सरिता और बेटी शालिनी की हत्या करने में जसविंदर ने कोई कसर नहीं छोड़ी। पड़ोसी जो बता रहे हैं उसके मुताबिक इनकी हत्या रॉड से पीट पीट कर की गई। जसविंदर अब सलाखों के पीछे है।
और रात को अपना मियाँ बीबी और लड़की सोए हुए थे, सुबह उठ के इन्हें राड से दोनों को मारा और मार के भाग गया।
जसविंदर ने हत्या के बाद फरार होने की योजना भी बनाई थी, लेकिन इस हत्या के बारे में शालू ने पड़ोसियों को जानकारी दे दी और पड़ोसियों ने पुलिस को, जिसके बाद पुलिस ने जसविंदर के खिलाफ हत्या का केस दर्ज कर लिया है और उसे गिरफ्तार कर लिया है। Bureau report, total news.